काफी टाम से में बार-बार कह रहा था कि 30-30 का एक iPhone आने वाला है, वेट करना, वेट करना, तो वो iPhone finally launch हो चुका है, ना हमें iPhone SE, एक बार बता देता हूं कि यह iPhone SE, जो पहला smartphone ने है, iPhone SE पहले 2016 में भी आय था, iPhone SE in the sense, iPhone Special Edition, इस वीडियो में इसी के बारे मैं बात करेंगा, और finally में ये भी बताने वाला हूं कि अभी नहीं तो एक साल बात मैं इस फोन पर अप्ग्रेड होने की कोशिश क्यों करूँगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना श्याय करना सब्सकाइब जरू कर लेना वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले इसका थोड़ा स्पेसिफिकेशन जल्दी जल्दी बता देता है तो फिर उसके डीटेल में जाऊंगा पोट्रेट मोड वगेर आपको देया गया आयूस 13 पर चलता है और गैरेंटिये कि अगले पांच साल तक तो अपडेट आपको मिलने ही वाला है अभी इसके डीटेल में बात करता हूं समझ सकते हूं कि आप में से सभी लोग HD Plus का नाम सुनते ही अफंड हो गयोंगे बता देता हूं कि एक HDR Plus Dolby Vision Certified Display है 652 Nits का इसका ब्राइटनेस है तो किसी भी संस में कम ब्राइटनेस वाली स्मार्टफून नहीं है बाहर ले जाओ कई पर भी ले जाओ बहुत ही बड़ी ब्राइटनेस होने वाला है उतके बात बहुत सारे एडिया से जहां मेरे को लगता है ने कि Apple ने इस बार प्राइस य इस बाद आपको NFC भी मिल जाती है वायरलस चार्जिंग भी मिल जाती है फास्ट चार्जिंग मिल जाती है जो कंपनी क्लेम करें वेबसाइट पर लिखा है कि 18W का चार्जिंग है और 30 मिनिट्स में 50% तक चार्ज हो जागा तो आपको जो एल्टी परसंट तक चार्ज हो उन भी प्रॉब्ड़्म नहीं होने वाला है फिर one- एक मेटर तक 30 मिनिट्स तक एक मेटर तक 30 मिनिट्स तक आप बिल्कुल सेफ हो तो बहुत सारे जगे मेरे को लगता है कि इस बार आपल ने कॉर्ण कर निकिए और फाइनली आप सब जानते हैं ए थर्टीन बायनेक वही प्रोसेसर जो आपको 11 Pro Max में देखने को मलता है जो एक इसके स्क्रीन साइज की 4.7 बहुत लोगों को बहुत चोटा लगने वाला है मेरे को कहना की डिसन लगता है क्योंकि बहुत ऐसे भी ओडियंस जिनको कॉंपेक्ट स्मार्टफून काफे जादा पसंद है पर बेजल्स इतने बड़े बड़े बेजल्स मोस्टली लोगों को पसंद नहीं होता उसके बाद आपको येरफून जैक भी देखने को नहीं मिलता यार इस प्राइस रेन पर तो मेरे सबसे येरफून जैक तो देना च क्योंकि 35,000 में आपको Realme X50 Pro मिल जाता है, Redmi K30 Pro आपको आने वाला है, फिर आई गया है, उसके बाद आपको Pocophone F2 के बारे में भी बात है जिसमें आपको 865 मिलेगा, 5G सपोर्ट मिलेगा, जो जाधा future ready है और 2-3 साल और जाधा चला सकते हैं मेरे को कई ऐसा लगता है Android Community को पर आपकोर्स reality मानना पड़ेगा, अगर आप iPhone ऐसी लोग है, तो उगले 5 साल तक आपको updates आने वाला है और चला सकते हो, वो एक बात है, फाइनली बात कर लेते हैं, प्राइसिंग के बारे में, मैं बारवर बता रहा था कि 30,000 का आईफोन लाँच होने वाला है, वैसे बि 20% Apple की गलती है, तो 80% Government की GST की गलती है, जिसके वज़े से ऐसा हो है, और जो बाकी 2 variants की pricing है, वो भी मैं यहां पर डाल दूँगा, चेक आउट कर लेना, आपकोर्स बहुत जादा ओर प्रैस है, इंडिन मार्केट के लिए, अटलिस्ट क्योंकि बहुत चीज है जिसके वज आइड्रोइट फोन्स खरीद के रिव्यू करने में मैं इन्वस्ट करना चाहूँगा, एक साल बाद हम कोशिश करेंगे खरीदने के क्योंकि इसका जो आई मेसेज हो गया, फेस्टाइम हो गया, एड्स नहीं आता है, मैं आइपोन 6S Plus यूज़ कर रहा हूँ भी यार चार आइड्रोइट से, पर्फोर्मेंस भी अगर आप देखो के मेरा आइफोन 6S Plus को लगबग 5 सा लोने को है, 4-6-7 मही ने कुछ पहले लाँच हुआ था, और सबसे पहले हमने ले लिया था, जैसी आया था, हमने खरीद लिया था, और अभी भी उसको स्मूधने से नेक्स ले लोगों को लेने के लिए, क्योंकि Android में इससे बहुत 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 बड़े ओफरिंग्स है, अगर आप iOS का fanboy नहीं हो, आपको privacy नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा privacy या ad free चीज़े नहीं चाहिए, तो मैं suggest बिल्कुल भी नहीं करूंग ये smartphone लो, इस वीडियो के इतने वीडियो पसंद आया, तो बस like दबा देना और subscribe जरू कर लेना, और एक बार बता दे रहा हूं, मैं कुछ ऐसे वीडियो पर काम कर रहा हूं, जिसमें मैं थोटा सा life hacks, जो tech life hacks होते हो, वो try कर रहा हूं, तो थोटा सा कोशिच कर रहा हूं कि कुछ exciting content ले आने की, तो stay tune रहना, subscribe जरू कर लेना और थोटा सा support कर लेना, इस वीडियो के लिए थना है, thank you so much for watching, अगले वीडियो बलते हैं, bye